हाय एवरीवन, आज हम लोग बॉक्स बनाने वाले हैं। तो कैसे बनाने का बॉक्स एकदम इजी वे आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो कैसे बनाने का, पहले पहले ये रेक्टेंगल पेपर है। हम लोगों को क्या करना है, पहले ये पेपर फोल्ड करना है। तो ऐसे हम लोगों ने फोल्ड किया पेपर, उसके बाद यहाँ पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद हम लोगों को ये जो साइड है ये यहाँ से ठीक से लेके हम लोगों को यहाँ पे फोल्ड करना है और प्रेस करना है, और ये जो बचा हुआ पार्ट है वो कट करना है। कट करने के बाद ये साइड में रख दो, ये फेंको मत। उसके बाद अपना पेपर ओपन करो, पूरा ओपन करो। आप लोगों को दो चौकोन मिलेंगे, मतलब आप लोगों को दो स्क्वायर मिलेंगे। कट करो दो स्क्वायर को। उसके बाद जो मैं दिखाने वाली हूँ ये पेपर के साथ, वो सेम आपको यही पेपर के साथ करना है। तो पहले आप लोगों को क्या करना है, ये आपका स्क्वायर है, यहाँ पे पहले ही एक लाइन है, स्लांटिंग लाइन है, तो आपको ये स्लांटिंग लाइन चाहिए। इसके लिए आपको ये साइड और ये साइड दोनों साइड एक दूसरे के ऊपर जॉइंट करना है और ये फोल्ड करना है। उसके बाद आपको ये पार्ट ओपन करना है, तो आपको ये क्रॉस में मिल जाएगा। क्रॉस में मिलने के बाद आपको यहाँ पे एक सेंटर दिखेगा, तो ये साइड लेके ये सेंटर पे जॉइंट करना है और ये साइड प्रेस करना है। उसके बाद सभी साइड के साथ सेम करना है, प्रेस करना है। उसके बाद ये साइड के साथ भी सेम करना है और ये साइड के साथ भी सेम करना है। ऐसा होने के बाद आपको क्या करना है, ऐसे पकड़ने का है स्क्वायर में। उसके बाद यहाँ पे एक लाइन है, स्लीपिंग लाइन ऐसे, तो ये भाग लेने का और यहाँ पे फोल्ड एंड प्रेस करने का। सेम यही साइड के साथ आपको सेम करना है, फोल्ड एंड प्रेस इट। उसके बाद ओपन करो ये साइड और ऐसे पकड़ो। अभी हम लोगों को ये साइड मिला, ये साइड के साथ भी सेम करना है। यहाँ पे एक स्लीपिंग लाइन है, तो ये साइड लो और यहाँ पे फोल्ड करो, प्रेस करो और उसके बाद ये साइड लेके सेम यहाँ पे करो। हो गया। उसके बाद ओपन करो आपका पेपर, ऐसे पकड़ो। आपको यहाँ पे बहुत सारी लाइन दिखाई दे रही है। तो आपको अभी क्या करना है, आपको फेविकॉल लेना है। फेविकॉल लेके आपको ये साइड में लगाना है और ये साइड में लगाना है।
उसके बाद ये है आपका पॉइंट, यहाँ पे ये साइड यहाँ पे स्टिक करना है, यहाँ पे चिपकाना है। तो कैसे चिपकाने का, ये साइड लिया, यहाँ पे मैंने चिपकाया, ओके। उसके बाद ये साइड लिया और यहाँ पे चिपकाना है, ऐसे फोल्ड किया अच्छे से। अभी ये आपको लाइन दिख रहा है, तो ये साइड लेके यहाँ पे आपको स्टिक करना है, ओके। क्या करना है आपको, ये जो साइड है वो ये लाइन में ऐसे चिपकाना है। तो चिपकाने के लिए आपको ये भाग थोड़ा ऊपर लेना पड़ेगा। तो पहले मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे फेविकॉल लगा रही हूँ, यहाँ पे भी फेविकॉल लगा रही हूँ। Then ये साइड यहाँ पे मैंने लगा दिया, चिपका दिया और ये साइड भी मैंने सेम किया। तो ये साइड अच्छे से प्रेस करो, मतलब आपको ऐसा मिल जाएगा। जो मैंने ये साइड के साथ किया है वही हम लोगों को ये साइड के साथ भी सेम करना है। मैंने ये साइड ओपन किया है, फिर से मैं ये दो साइड में एजेस में सिर्फ यहाँ पे फेविकॉल लगा रही हूँ, ओके। फेविकॉल लगाने के बाद ये वाला मेरा सेंटर पॉइंट है, यही लाइन का जो सेंटर पॉइंट है वहाँ पे सिर्फ क्या करना है, चिपकाना है। चिपकाया, उसके बाद अभी फिर से हम लोगों को सेम लाइन मिला। तो हमें क्या करना है, मैं आपको स्केच पेन से दिखाती हूँ। ये वाला पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है वो हम लोगों को यहाँ पे लगाना है, ये वाला पार्ट हम लोगों को यहाँ पे आना चाहिए। तो कैसे आना चाहिए, थोड़ा उठाओ ये वाला पार्ट, ओके, थोड़ा उठाओ और यहाँ पे ऐसे स्टिक कर दो, ओके। मतलब हम लोगों को क्या करना है, पहले यहाँ पे थोड़ा फेविकॉल लगाओ, ये साइड थोड़ा फेविकॉल लगाओ, हो गया। उसके बाद ये वाला जो साइड है वो यहाँ पे लगा दो ठीक से, और ये वाला साइड ऐसे प्रेस किया हम लोगों ने लगाने के बाद। सी दोनों साइड के साथ हम लोगों ने सेम किया। अभी इतना होने के बाद हम लोगों को ये थोड़ा साइड है, ये थोड़ा एजेस है, साइड वाले जो है वो अच्छे से फोल्ड करो। और अगर आपका ये पार्ट थोड़ा ऐसे ओपन हो रहा हो तो फेविकॉल लगाओ अच्छे से और वो स्टिक कर दो। आप ज़्यादा करके फेविकॉल ही यूज़ करो, okay. If you will use Fevicol it will stick properly, वो अच्छे से स्टिक हो जाएगा। और अगर आपने फेविकॉल नहीं लगाया वो बार बार निकल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ये ऐसा मिला। उसके बाद ये जो लाइन है, ये जो बॉक्स है वो हम लोगों को अंदर डालना है, इसके अंदर। तो हम लोग ये बॉक्स इसके अंदर डालेंगे और ये पार्ट फोल्ड करेंगे ऐसे।
ये साइड के साथ भी हम लोगों को सेम करना है। ये जो लाइन है, ये यहाँ से ये नीचे जाएगा। जाने के बाद यहाँ पे प्रेस करो अच्छे से और उसके बाद ऐसे नीचे भी थोड़ा सा दबाओ, नीचे भी थोड़ा सा प्रेस करो ये ऐसे। तो उसके बाद ही आप लोगों को ऐसे परफेक्ट बॉक्स मिल जाएगा। समझ में आया सबको? और अगर आपका ये साइड ठीक से नहीं आ रहा है तो अच्छे से फोल्ड करो। तो ऐसे ही आप लोग ये ही पेपर के साथ फिर से आपको करना है। मैं डायरेक्टली ये पेपर के साथ आपको बनाया हुआ दिखाती हूँ। तो आप लोग देखो कि मैंने दूसरा भी ऐसा ही सेम बनाया है। तो ये बहुत इजी और बहुत सिंपल है कि हम लोग कैसे बना सकते हैं, वो मैंने आप लोगों को दिखाया। उसके बाद ये बॉक्स अगर आपने देखा तो दोनों का साइज़ सेम है। अगर ये बॉक्स का ये साइड अगर थोड़ा सा ऐसे ऊपर ऐसे बाहर निकल रहा है तो आप वहाँ पे फेविकॉल लगा दो तो वो अच्छे से स्टिक हो जाएगा, वो बार बार बाहर नहीं आएगा। ऐसे नीचे ऑल द साइड्स के साथ आप लोग कर सकते हो। उसके बाद ये आप लोग ऐसे एक के अंदर दूसरा धीरे धीरे डालो और वो ऐसे आपका बॉक्स रेडी हो जाएगा। आपका बॉक्स रेडी होने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आईज ड्रॉ करना है। दो सर्कल करना है, उसके बाद ऐसे, ओके, यहाँ पे भी एक सर्कल करना है, ये वाला पार्ट थोड़ा छोड़ दो। अभी आपको जैसे फेस चाहिए, अभी मुझे स्माइली फेस चाहिए तो मैं ऐसे करूँगी, ये थोड़ा ऊपर करूँगी। मुझे जैसे डेकोरेट करना है, आपको जैसे डेकोरेट करना है वैसे आप डेकोरेट कर सकते हो। अभी यहाँ पे मैं ऐसे थोड़ा स्माइल दिखा रही हूँ। हो गया आपका बॉक्स रेडी। ओके, ये देखो अच्छा है ना बॉक्स। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने दो शीट्स लिया है, तो दो शीट्स का मैंने साइज़ लिया है, यहाँ पे 3.5 मैंने लिया ये। तो अभी हम लोग क्या बना रहे हैं, पहले हम लोग क्या बनाएंगे, वॉच बनाएंगे, जो घड़ी हम लोग पहनते हैं हाथ में वो वाला बनाएंगे। तो ये बहुत इजी है, अगर आप लोगों ने एक बार देख लिया कैसे बनाने का तो आप इजी वे ऐसे बना सकते हो। तो ये ऐसे लाइन ड्रॉ करो, उसके बाद पेपर कट करो।
पेपर कट होने के बाद अभी आपको ये इतना पार्ट मिला। तो क्या करना है पहले आप लोगों को, ये ऐसे, ये दोनों साइड ऐसे जॉइंट करना है एक दूसरे को, फिंगर ऐसे लेके प्रेस करना है। हो गया। उसके बाद फिर से ओपन करो। ओपन होने के बाद आपको ये साइड और ये साइड दोनों साइड एक के ऊपर दूसरा लाना है। फोल्ड करो। ये स्टैंडिंग लाइन आप दिख रहे हो यहाँ पे, ये साइड लो और यहाँ पे कोन कैसे बनाते हैं हम लोग वैसे बनाने का है और सेम यही साइड के साथ करना है। इतना होने के बाद आपको ये साइड और ये साइड दोनों ओपन करना है और आपका हाथ यहाँ पे रखना है। अभी ये ऐसे पकड़ो और धीरे धीरे जाके ये ऐसे साइड ऐसे ओपन करो। उसके बाद अपने फिंगर्स की सहायता से ये नीचे प्रेस करो अच्छे से। उसके बाद फोल्ड करो। ये साइड के साथ भी सेम करना है। अपना फिंगर ऐसे अंदर डालो, उसके बाद ये नीचे फोल्ड करो और प्रेस करो। हो गया इतना। उसके बाद ये जो साइड है, पहले एक ही साइड लेना है, ऊपर फोल्ड करो। उसके बाद एक फिंगर यहाँ पे रखो ऐसे और ये नीचे करो फोल्ड और ये ऐसे प्रेस किया। फिर से पीछे साइड जाओ, ये फिर से सेम करना है हम लोगों को, इतना तक फोल्ड करना है, यहाँ पे अपना फिंगर रखना है और ये फोल्ड करना है। ये दोनों एक ही लाइन में प्रॉपर आना चाहिए, बराबर आना चाहिए। उसके बाद ये पेपर नीचे रखो। अभी ये पार्ट है, ये हम लोगों को क्या करना है, तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है। कितना, तीन पार्ट्स में। तो कैसे करना है डिवाइड? फर्स्ट हम लोगों ने ये साइड लिया, अभी इसका तीसरा पार्ट, तो पहले हम लोग पहला पार्ट निकालने वाले हैं। तो पहला देखो, ये और ये साइड दोनों सेम आना चाहिए ऐसे फोल्ड करने का। किया फोल्ड, अभी मैंने ये साइड प्रेस किया, ये साइड भी ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे भी अपना फिंगर डाल के ओपन करके ऐसे प्रेस कर दो। अभी ये साइड, ये जो साइड है वो यहाँ पे आना चाहिए, तो धीरे धीरे ये साइड आया। उसके बाद ऊपर जाओ और ये फोल्ड एंड प्रेस it, हो गया। ये साइड के साथ भी सेम ही करना है, तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है। अभी आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे आप लोगों को ये साइड आराम से दिख रही है, तो आप ये साइड के हिसाब से भी कर सकते हो। तो आपका ये पहला पार्ट हो गया। धीरे धीरे आप लोग ऊपर गए ऐसे अच्छे से, अभी ये फोल्ड किया, प्रेस किया, अभी ये साइड के साथ भी सेम किया, हो गया इतना। उसके बाद आपको क्या करना है, ये दोनों पार्ट ऐसे पकड़ने का है और ऐसे ओपन करना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, फेविकॉल ले लो, ज़्यादा करके फेविकॉल ही लो, ये अच्छे से स्टिक हो जाएगा। और यहाँ पे लगा दो, ओके। और यही फेविकॉल आपको ये साइड भी लगाना है और ये साइड अच्छे से प्रेस करो। प्रेस होने के बाद आप जब भी पीछे साइड टर्न करोगे आपको ये ऐसा घड़ी मिल जाएगा। तो घड़ी में क्या होता है, नंबर्स होते हैं, हम लोगों को यहाँ पे फिर नंबर्स डालने पड़ेंगे। ऐसे मैंने लाइंस ड्रॉ किया, मैं सिर्फ चार नंबर डाल रही हूँ, आपको अगर और सारे नंबर चाहिए तो आप डाल सकते हो। आप पेंसिल से भी कर सकते हो। ये मैंने छोटा वाला कांटा दिखा है, ये बड़ा वाला, ओके। इतना होने के बाद अभी आपको एक क्वेश्चन पड़ जाएगा कि घड़ी कैसे डालने का, हाथ में कैसे डालने का। तो ये दोनों साइड देखो, जो साइड आपको छोटा दिख रहा है, अभी ये साइड छोटा है तो मैंने ये ऐसे काट दिया। काटने के बाद क्या हो जाएगा, इसके अंदर, ये साइड के अंदर, ओके, धीरे धीरे करके डालो। अगर नहीं जा रहा है फिर भी ऐसे ओपन करो, ऐसे डाल दो, हो गया आपका घड़ी रेडी। आप ऐसे हाथ में डाल सकते हो और उसके बाद आप ऐसे वो लगा सकते हो। समझ में आया सबको? अभी मैं आपको दिखा रही हूँ बटरफ्लाई कैसे बनाने का है ये पेपर के साथ। तो बटरफ्लाई की रिंग बनाना है हम लोगों को। तो बटरफ्लाई की रिंग बनाने बनाने के लिए मैंने फिर से यहाँ पे 3.5 मेजरमेंट लिया है 3.5। उसके बाद स्टैंडिंग लाइन। अभी ये मुझे क्या करना है, अभी ये मुझे कट करना है। तो अच्छे से मैं पेपर एक हाथ में पकड़ूंगी, उसके बाद मैं क्या करूँगी, इसको कट करूँगी। कट होने के बाद फिर से क्या करना है, ऐसे पकड़ो, ये और ये साइड दोनों जॉइंट कर दो, धीरे धीरे प्रेस करो, हो गया। उसके बाद ओपन करो, ये और ये साइड दोनों एक दूसरे को जॉइंट करो, मतलब फोल्ड करके प्रेस करना है। अभी ऐसे स्टैंडिंग में पकड़ो, स्टैंडिंग लाइन दिख रही है, टेक आउट this side, ये साइड ले लो और ये साइड यहाँ पे जॉइंट कर दो। सेम हम लोगों को क्या करना है, ये साइड के साथ भी करना है। हो गया। अभी ये साइड ओपन करो, एक फिंगर आपका यहाँ पे रखो, ये जो लाइन है इसके बाहर, और ये पेपर ऐसे पकड़ो। अभी ये पेपर के अंदर अपना फिंगर डालो, ये जो पार्ट है वो नीचे ऐसे फोल्ड करो। आ गया फोल्ड। अभी ये बंद कर दो, हो गया। अभी यही साइड के साथ हम लोगों को सेम करना है। ये साइड ओपन किया, अभी ये ओपन किया, ऐसे नीचे फोल्ड किया प्रॉपरली, उसके बाद ऐसे प्रेस कर दो। उसके बाद क्या करना है आप लोगों को, ये साइड ऊपर करके फोल्ड करना है, उसके साथ पीछे जाओ और पीछे वाली साइड के साथ भी सेम करना है। अभी ये मैंने ऐसे रखा, तो यहाँ पे भी एक लाइन दिख रही है मुझे, ये साइड ले लो और यहाँ पे फोल्ड करो। ये साइड के साथ भी हम लोगों को सेम ही करना है। पीछे टर्न करो पेपर और सेम करो, जैसे हम लोगों ने वहाँ पे किया है वैसे सेम ये साइड में भी करना है। हो गया। उसके बाद ये पेपर, ये जो लाइन है उसके हिसाब से ऊपर फोल्ड करना है। किया, यहाँ पे एक फिंगर रखो और ये ऐसे नीचे फोल्ड करो। ये साइड भी सेम करना है। ये जो लाइन है इसके हिसाब से हम लोगों को ये ऊपर करना है। एक फिंगर रखो और ये नीचे फोल्ड करो। हो गया। अभी हम लोगों को क्या करना है, ये जो है ये तीन पार्ट में डिवाइड करना है। तो तीन पार्ट में कैसे डिवाइड करेंगे, ये पार्ट लो और ऐसे देखो, ये साइड और ये साइड सेम है क्या नहीं, उसके हिसाब से ही लेना है आपको। तो मैंने ऐसे फोल्ड किया ये वाला। अभी ये लाइन भी ओपन हो रहा है तो मैंने ये लाइन भी अच्छे से, अगर नहीं ओपन ओपन हो रहा होगा तो आपको क्या करना है, पेंसिल से ये पार्ट ऐसे थोड़ा ओपन करना है। पेंसिल का यूज़ करो और प्रॉपर ऐसे ओपन करो और ऐसे फोल्ड करो। हुँ? उसके बाद ये जो लाइन है वहाँ पे ये वाला पार्ट ऐसे सिर्फ जॉइंट करना है आपको, और ये जो लाइन है ये जो ओपन हो रहा है वो पार्ट ओपन कर दो। अभी यही सेम प्रोसीजर हम लोगों को ये साइड से करना है। तो कैसे करना है, पहले हम लोगों को अभी पीछे तो ये साइड दिख ही रही है तो उसके हिसाब से तीन पार्ट में डिवाइड करना है। ये और ये दोनों पार्ट सेम आ गए, फोल्ड करो, अच्छे से प्रेस करो और सेम हम लोगों को ये पार्ट लेके यहाँ पे सिर्फ जॉइंट करना है। ऐसे फोल्ड किया अच्छे से, उसके बाद यहाँ पे मैंने प्रेस किया।
इतना होने के बाद अभी मैंने क्या कर रही हूँ, अभी मैं ये अच्छे से ओपन कर रही हूँ। ओपन करने के बाद पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग फेविकॉल लेंगे। फेविकॉल लेके ये साइड अच्छे से हम लोग स्टिक कर देंगे, ये साइड भी अच्छे से स्टिक कर देंगे, प्रॉपरली ऐसे स्टिक होने दो। हो गया। उसके बाद ऐसे ओपन करो। ये दोनों साइड देखो, जो साइड छोटा है वो साइड हम लोग पहले ऐसे कट कर देंगे। कट हो गया। ये आपका रिंग रेडी है। ओके, और उसके बाद ये एक के अंदर दूसरा कैसे डालेंगे, इसके यहाँ पे फिर से अगर ये पार्ट ठीक ठीक से ओपन नहीं हो रहा होगा तो यहाँ पे हम लोग ऐसे ओपन करेंगे और ये अंदर डालेंगे। जितना अंदर चाहिए उतना आप डाल सकते हो। ये अच्छे से स्टिक होने के बाद आप चाहिए तो इसके ऊपर ऐसे लाइंस, ऐसे डॉट्स छोटे दे सकते हो। और अगर आपको और कुछ डिज़ाइन चाहिए आप कर सकते हो। मतलब ये ब्यूटीफुल लगने के लिए, बहुत ऐसे सुंदर लगने के लिए ऐसे। तो आप ये है, ऐसे ही मैंने छोटा वाला बनाया है कि जिसके जो आप अपने फिंगर में भी डाल सकते हो अच्छे से, और आप ये भी डाल सकते हो। ओके, ये देखो, तो मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ चीज़ें। क्या क्या कर सकते हो आपने ये बनाया, बटरफ्लाई वाला रिंग बनाया और ये घड़ी बनाया, आप इसके अंदर डाल सकते हो और आराम से आपका बॉक्स आप बंद कर सकते हो, जैसे मैंने आपको दिखाया वैसे। ये निकाल के आप आपका वॉच भी डाल सकते हो, आप आपका वॉच ऐसे भी रख सकते हो। और मैंने और बनाया है, तो ये जो मेरा बेस है ये ऐसा वाला मैंने बनाया है जिसके अंदर आराम से ये अंदर डाल जा सकता है। इसके लिए आप मेरा पहले वाला वीडियो देखो, तो उसमें मैंने दिखाया आप लोगों को कैसे बनाने का। ये ऐसे अंदर गया आराम से। उसके बाद आप इसके अंदर आपने जो कुछ बनाया, लाइक आपने घड़ी बनाया है, आपने रिंग बनाया है, ऐसे अंदर डाल के, ऐसे अंदर डाल के आप इसको बंद कर सकते हो। उसके बाद मैंने और एक ये बनाया है, ये इसके अंदर वाला पार्ट है, इसके अंदर आराम से गया। ये मेजरमेंट वगैरह सब कैसे लेने का ये मैंने मेरे पिछले वाले वीडियो में दिखाया है, आप प्ले करके पॉज कर सकते हो। ये अच्छे से ठीक से ऐसे धीरे धीरे ऐसे डाल के पूरा आप अंदर डाल सकते हो ऐसे। ओके, ये बना है। अच्छे से आप डेकोरेट कर सकते हो और उसके बाद आप लोग ये बंद कर सकते हो। ये आप ऐसे रख सकते हो, आपको जैसे चाहिए वैसे रख सकते हो। और ये और एक है जो मैंने कलर की, कलर लेके जो डैबिंग किया है, वो आप लास्ट वाले वीडियो में देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करो। बाय।